नमस्कार, next9life देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास प्रोग्राम में। आज के इस प्रोग्राम में एक बार फिर से बात करेंगे श्रद्धा वालकर के केस की। श्रद्धा वालकर के केस से जुड़ा पल पल का अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं, क्योंकि श्रद्धा वालकर के लिए अब जो इंसाफ की मांग है वो न केवल देश में बल्कि अब हमारे चैनल के माध्यम से लगातार वो लोग कर रहे हैं जो लगातार हर वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में सिर्फ यही कहते हैं कि श्रद्धा को इंसाफ आखिरकार क्यों नहीं मिल रहा, क्यों इतना वक्त लगाया जा रहा है, क्यों इस केस का जो मुख्य आरोपी है यानी कि aftab amin poonawalla, क्यों उसे अभी भी जेल में रखा गया है, उसे वो सजा क्यों नहीं दी जा रही है। इस तरह के सवाल लगातार हमसे कमेंट बॉक्स में पूछे जाते हैं और ऐसे में हम पूरी कोशिश करते हैं कि श्रद्धा वालकर के केस से जुड़ा हर अपडेट हम आप तक पहुंचाएं। तो आज के इस प्रोग्राम में आज का जो सबसे बड़ा अपडेट है वो मैं आपको बताने वाली हूं और साथ ही ये भी बताऊंगी कि आखिरकार श्रद्धा वालकर के केस में पुलिस की जांच कहां तक पहुंची है, पोस्टमार्टम आखिरकार कब श्रद्धा का किया जाएगा। कल यानी कि 22 दिसंबर को आफ्ताब की कोर्ट में पेशी है और इसे लेकर आखिरकार श्रद्धा वालकर की लॉयर सीमा समृद्धि कुशवाहा की क्या तैयारी है। बिना किसी देरी के आप प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। आपको बता दें कि आज का जो सबसे बड़ा अपडेट है वो अपडेट ये है कि अब श्रद्धा वालकर के केस SIT यानी कि स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम को सौंपा जाएगा। ये फैसला महाराष्ट्र सरकार की ओर से लिया गया है। दरअसल बीते 9 दिसंबर को श्रद्धा के पिता विकास वालकर ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी तो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया था कि यहां आने से पहले उन्होंने महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस से मुलाकात की थी। मुलाकात में देवेंद्र फडणवीस ने श्रद्धा के पिता विकास वालकर को यह भरोसा दिलाया था कि अब उनकी बेटी को इंसाफ दिलाना महाराष्ट्र सरकार की जिम्मेदारी है। और अब इसी कड़ी में महाराष्ट्र सरकार की ओर से यह फैसला लिया गया। देवेंद्र फडणवीस ने यह फैसला लिया है कि अब श्रद्धा वालकर का जो केस है ये SIT को सौंपा जाएगा और SIT इस बात की छानबीन करेगी कि जब साल 2020 में श्रद्धा ने आफ्ताब के खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई थी, फिर आखिरकार क्या वजह थी कि श्रद्धा ने एक महीने बाद उस कंप्लेन को वापस ले लिया, क्योंकि ये जो गुत्थी है ये अभी तक सुलझ नहीं पाई है और कहीं ना कहीं इस गुत्थी के सुलझने के बाद आफ्ताब के कई काले कारनामे सामने आ जाएंगे। यही वजह है कि अब SIT को ये केस सौंपा जाएगा। वहीं दूसरी ओर अगर बात करें आफ्ताब की तो आपको बता दें कि आफ्ताब अभी भी तिहाड़ जेल में बंद है। लगातार उसके खिलाफ जो पुलिस है वो छानबीन कर रही है। श्रद्धा का पोस्टमार्टम भी जल्द किया जाएगा। तो लगातार ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि जब सीएफएसएल की रिपोर्ट बीते 16 नवंबर को, अ, माफ कीजिएगा, बीते 16 दिसंबर को ही आ चुकी है और आज 21 दिसंबर है। आखिरकार पोस्टमार्टम की प्रक्रिया में इतने ज्यादा वक्त क्यों लगाया जा रहा है? क्या वजह है? क्यों अभी तक इस केस में अब तक पूरी जोरों शोरों से छानबीन कर रही दिल्ली पुलिस कहीं ना कहीं अब खामोश नजर आ रही है? क्या ये कहा जा सकता है कि दिल्ली पुलिस इस केस को सॉल्व नहीं कर पाएगी? ऐसे में ये भी देखने को मिल रहा है कि सीबीआई को भी ये केस हैंडओवर करने की बात की जा रही है। श्रद्धा के पिता विकास वालकर ने शुरुआत में ही इस केस को सीबीआई को सौंपने की बात की थी। हालांकि यहां पर यही कहा गया कि जब जरूरत लगेगी तब इस केस को सीबीआई को सौंपा जाएगा। वहीं दूसरी ओर आपको बता दें कि दिल्ली पुलिस अभी तक उन पांच हड्डियों की भी गुत्थी सुलझा नहीं पाई है, क्योंकि जब डीएनए रिपोर्ट आई तो उससे ये पता चला कि जो हड्डियां बरामद की गई थी मेहरौली के जंगल से, यानी कि तेईस हड्डियां, उन तेईस हड्डियों में से कुल अट्ठारह हड्डियों का ही डीएनए श्रद्धा के पिता विकास वालकर से मैच हुआ और जो बाकी की हड्डियां थी, यानी कि वो पांच हड्डियां, वो किसकी हैं ये अभी तक नहीं पता चल पाया है। ऐसे में अब देखने वाली बात यह होगी कि आखिरकार अब इस केस में दिल्ली पुलिस क्या बड़ा कदम उठा रही है। परिवार को लेकर भी कई सवाल उठाए जा रहे थे कि आखिरकार परिवार को कब गिरफ्तार किया जाएगा, तो परिवार को लेकर के जो छानबीन है वो कहां तक पहुंची है, इस पर भी अब पुलिस खामोश नजर आ रही है। तो क्या ये कहा जा सकता है कि पुलिस की खामोशी कहीं ना कहीं आफताब के हौसलों को बुलंद कर रही है? आफताब ने जो चुनौती यहां पर पुलिस को दी थी कि पुलिस इस केस में ना तो आफताब को सजा दिलवा पाएगी और ना ही उस आरी या फिर श्रद्धा के सर को ढूंढ पाएगी। सीएफएसएल की रिपोर्ट दिल्ली पुलिस के हाथ लग चुकी है, लेकिन पोस्टमार्टम श्रद्धा का अभी नहीं किया गया। हालांकि श्रद्धा का पोस्टमार्टम दिल्ली के aims hospital में किया जाएगा, लेकिन अभी तक इसे लेकर कोई ऐसी जानकारी सामने नहीं आई है। वहीं यहां पर अगर मैं बात करूं श्रद्धा की लॉयर सीमा समृद्धि कुशवाहा की, तो आपको बता दें कि वो भी लगातार अपनी तैयारियां कर रही हैं। सीएफएसएल की रिपोर्ट क्या आई है उसे लेकर भी वो अपडेट देती हुई नजर आ रही है, लेकिन हाँ, उनका ये साफ तौर पर कहना है कि कहीं ना कहीं श्रद्धा वालकर के केस में आफताब को वो कड़ी सजा दिलवाने में पोस्टमार्टम रिपोर्ट भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाली है। तो आखिरकार 22 दिसंबर से पहले श्रद्धा का पोस्टमार्टम अब तक क्यों नहीं किया गया? शायद यहां पर पुलिस अभी और ज्यादा सबूत इकट्ठे कर रही है, लेकिन ये चीज लगातार अब जनता को खल रही है कि आखिरकार क्यों इतना वक्त लगाया जा रहा है और ऐसे क्या सबूत हैं जिन्हें जुटाने की कोशिश पुलिस कर रही है। तो आपको बता दें कि ना तो अभी तक आप दिल्ली पुलिस के हाथ आफताब का परिवार लग पाया है, क्योंकि परिवार कई ऐसे राज हैं आफताब की जो अपने अंदर दबाए बैठा है और ऐसे में अगर परिवार पुलिस के हाथ लग जाता है तो कहीं ना कहीं ये एक बहुत बड़ी जीत हो सकती है, ये साफ तौर पर सब जानते हैं। लेकिन जिस तरह से देखने को मिल रहा है कि श्रद्धा के लिए इंसाफ की मांग तो बढ़ रही है, लेकिन कहीं ना कहीं इंसाफ मिलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा। वहीं दूसरी ओर आफ्ताब आफ्ताब अपने वकील एम एस खान के संग लगातार प्लानिंग और प्लॉटिंग कर रहा है कि किस तरह से इस केस में वो खुद को बचा पाएगा। साफ तौर पर देखने को भी मिल रहा है। आपको बता दें कि जिस तरह से आफ्ताब अपने वकील के साथ मिलकर पूरी तरह से प्लानिंग और प्लॉटिंग कर रहा है और शायद यही वजह है कि जब बीते 18 दिसंबर को आफ्ताब की जमानत याचिका पर सुनवाई होनी थी, जिसे टाल दिया गया और कोर्ट की तरफ से ये फैसला सुनाया गया कि अब इस पर जो सुनवाई है वो 22 दिसंबर को होगी। उस पर यहाँ पर जो आफ्ताब का वकील है यानी कि एम एस खान, उसके तरफ से ये साफ तौर पर दावा किया गया कि उसके पास कई ऐसी चीजें हैं जिनके आधार पर वो आफ्ताब को बेल दिलवा सकता है और इसे देखकर कहीं ना कहीं श्रद्धा के पिता का गुस्सा फूटता हुआ साफ तौर पर दिखाई दिया। एक बार फिर से श्रद्धा के पिता मीडिया के सामने आए और उन्होंने ये बताया कि उनकी बेटी के साथ क्या कुछ आफ्ताब ने किया, आखिरकार फिर क्या वजह है, क्यों ये दावा किया जा रहा है कि आफ्ताब को जमानत मिल जाएगी, आखिरकार ऐसी क्या वजह है। वहीं दूसरी ओर अगर मैं बात करूं, जिस तरह से साफ तौर पर एम एस खान जो कि आफ्ताब के वकील हैं, उन्होंने डीएनए रिपोर्ट की भी बात की। उन्होंने कहा कि पेशी होने तक तो डीएनए रिपोर्ट सहित कई सबूत जो गायब हो सकते हैं, उड़ सकते हैं, इस तरह की बात भी वो कहते हुए नजर आए। यहां तक कि चार्जशीट का नाम भी आफ्ताब के वकील एम एस खान ने लिया। उन्होंने कहा कि चार्जशीट में क्या सबूत दाखिल होंगे, क्या नहीं होंगे, ये तो पेशी के बाद ही पता लगेगा। लेकिन हाँ, जितने दावे से, जितने कॉन्फिडेंस से आफ्ताब को बेल दिलाने की बात यहां पर कही है आफ्ताब के वकील एम एस खान ने, उसे देखकर साफ तौर पर लग रहा है कि श्रद्धा को इंसाफ दिलाने के लिए अभी जो उनकी वकील हैं उन्हें और ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है। वहीं दूसरी ओर अब ये भी देखने वाली बात होगी कि जिस तरह से अब महाराष्ट्र की सरकार ने ये जो पूरा केस है इसे SIT को सौंपने का जो फैसला ले लिया, इसके बाद आखिरकार SIT की टीम का गठन कब किया जाता है और कौन वो ऑफिसर होंगे जो श्रद्धा वालकर के केस में आफ्ताब को वो कड़ी सजा दिला पाएंगे, वो सबूत जुटा पाएंगे जो अब तक दिल्ली पुलिस नहीं जुटा पाई है। क्योंकि कहीं ना कहीं लगातार हो रही देरी श्रद्धा के पिता और साथ ही हर उस शख्स को सब्र का बांध तोड़ रही है जो श्रद्धा के लिए इंसाफ और आफ्ताब के लिए एक कड़ी सजा का इंतजार कर रहे हैं। फिलहाल के लिए इस खास प्रोग्राम में इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।